दोस्तो नमस्कार स्वागत है आप सभी को हमारे यूटूब चैनल पे आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि अगर आप पीवीसी अधार कार्ड के लिए अपलाई कर चुके हैं तो आप उसका स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं कि मेरा पीवीसी अधार कार्ड कहां तक अभी बहुचा है तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा गाईज कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेलागा प्रेस कर लिजए गाईज और मेरे टेलिग्राम चैनल जोइन कर लिजए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन है मिलेगा और अगर आप पेटियम कैस कमाना चाहते हैं गाईज तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है अगर उसमें जाका रजिस्टर करते हैं और अपने फैमली फ्रेंड्स के साथ रेफर करते हैं तो आपको बहुत सरा कैस्ट बैक कमाने का मौका मिलेगा गाईज तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जाका रजिस्टर कर लिजिए उसके बाद चलिए आप यह सेर्च करने के बाद यह देखिए विबसाइट है इस पर क्लिक करने के बाद गाइस देखिए इस पर करका इंटरफेस आ जाएगा थोड़ा सा स्ट्रॉल करना है अस्ट्रॉल करने के बाद यहां पर आख देख सकते हैं आपतो लीखा हुआ है चेक और पिवी सी कार्ड स्टेटस चेक अधहर पिवी शीकार्ड प्रेस आपको दिख रहा है किया गया होगा करने के बाद यहां पर करने के भाद दिखाते हैं यहां पर सारह एसया कुछ घया क्या Bye करेंगे चेका status पर क्लिख करने के बाद गाईज आपका आधार कार्ड कहा है वहां पर आपको दिखा रहा है देखिए एसरे नमबर यहां पर दिखा दिया उसके बाद यहां पर लिख रहा है एसरे न स्टेटस रिक्वेस्ट अंडर प्रोसेस यहां पर आप देख सकते हैं अपर अंडर प्रोसेस है गाईज और यहां से आप acknowledgement sleep भी डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर click करके download करके आप देख सकते हैं इसके बाद यहाँ पर तो आप ने देख लिया अधार का status अभी process में है गाईज इसे आने में 10 से 15 दिन लग जाता है PVC अधार कर्ड को अगर आप apply किये हैं तो आपको घवराने की कोई बात नहीं है दस से 15 दिन में आ जाएगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आ तो वीडियो को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स के साथ share कीजिए और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए फिर मिलते है नेक्स टूडियो और नेट टॉपिक के साथ थैंक यू